Welcome to the channel Gyapanacademy. और आज की इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे मेटरनिख के बारे में। वैसे पिछले वीडियो में हम लोग पढ़ चुके हैं कि मेटरनिख कौन था, लेकिन सबसे पहले थोड़ा सा पिछला वीडियो का बात कर लें ताकि जो लाइन से हम लोग पढ़ते रहेंगे तो दिमाग में फिट रहेगा। तो देखिए, उसमें हम लोग पढ़े थे कि नेपोलियन की हार हुई। जब 1815 ईस्वी में वाटरलू के युद्ध में नेपोलियन हार गया, उसके बाद से हारने के बाद से जो जो देश मिल करके नेपोलियन को हराया था उन लोगों ने वियना की संधि में सब कुछ बंटवारा किया था। तो उसमें मेटरनिख भी था, मतलब कि ऑस्ट्रिया का जो चांसलर था मेटरनिख, उसके बारे में हम बात कर रहे थे। वो बहुत ही निरंकुश एक चांसलर था, प्रधानमंत्री समझ लीजिए, राजा समझ लीजिए उसको। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हम लोग पढ़ेंगे मेटरनिख युग। देखिए, जब नेपोलियन बोनापार्ट की हार हुई तो 1815 में वो हारा, उसके बाद से मेटरनिख का राज शुरू हो गया। अब वो जितना भी नियम कानून नेपोलियन लगाया था उस सब नियम को हटा करके अब नेपोलियन का युग खत्म और शुरू हो गया मेटरनिख का युग, वहाँ से शुरू हो गया। 1815 से लेकर के 1848 तक ये मेटरनिख का युग रहा। अब ये चाहता था कि मेरे युग में कहीं भी क्रांति नहीं हो, कहीं भी राष्ट्रवाद उत्पन्न नहीं हो। अगर जहाँ जहाँ राष्ट्रवाद उत्पन्न होगा बार बार ये उसको दबाएगा, इसका सोच ये था। तो यहाँ पे मेटरनिख युग 1815 से ही शुरू हो गया। जैसे ही नेपोलियन मतलब उसको हटा दिया गया, यानी वाटरलू के युद्ध में वो हार गया और पूरा का पूरा मतलब समझिए तो जो पूरा का पूरा यूरोप पर लगभग, मतलब यूरोप अगर एक क्या बोलते हैं उसको, महादेश है, और वहाँ लगभग मेटरनिख का हर जगह राज चलता था, किसी न किसी तरीके से, किसी न किसी मायने में हर जगह जहाँ जहाँ राष्ट्रवाद उत्पन्न होगा वहाँ के मैटर में ही पड़ जाता था मेटरनिख, ठीक है, और वो उसका पर्सनल लड़ाई हो जाता था। तो यहाँ पे 1815 से 1848 तक ये रहा मेटरनिख का युग, ठीक है। और मेटरनिख किस विचार का था, तो वो घोर प्रतिक्रियावादी था, गणतंत्र का विरोधी था, क्रांति के विरोधी था और सेंसरशिप लागू कर दिया। और इन्होंने क्या किया कि स्कूल कॉलेजों में या फिर हर जगह सेंसरशिप लगा दिया, अखबारों में। ये सेंसरशिप आखिर होता क्या है, तो ये सेंसरशिप समझिए तो अगर आप राष्ट्रवाद उत्पन्न कर रहे हैं, पेपर में राजा के खिलाफ अगर आप लिख रहे हैं तो बिना राजा से पूछे आप राजा के खिलाफ कोई भी बात नहीं लिख सकते हैं, तो उसी को हम लोग सेंसरशिप कहते हैं, ठीक है। जब ये सब हो रहा था 1815 से लेकर के 1848 तक क्रांति, ये कोशिश पूरा किया था जो मेटरनिख था कि क्रांति दबा नहीं, मतलब क्रांति दब जाए। लेकिन हुआ क्या कि क्रांति दबा नहीं, जब लोगों को दबाते गया दबाते गया और बीच में काफ़ी ज़्यादा लोग जब उब गए तो 1830 में ही क्रांति शुरू हो गई।
1830 में जब वियना की संधि हुई थी तो संधि में अलग अलग जो भी नेपोलियन के अंडर में जो भी देश था उसका बंटवारा हुआ था। तो बंटवारा में जो मेटरनिख था, मेटरनिख के हिस्सा में इटली आया था। इटली जो देश है, ये मतलब ये किसके, मेटरनिख के हाथ था। और इटली उस समय अलग अलग टूटा हुआ था। इटली कई भाग, तीन भागों में लगभग टूटा हुआ था, ठीक है। तो यहाँ पे हुआ क्या कि मेटरनिख चाहता था कि कहीं भी राष्ट्रवाद उत्पन्न नहीं हो, लेकिन 1830 में राष्ट्रवाद उत्पन्न हो ही गया कितना भी दबाव देने के बाद, ठीक है। जनता काफ़ी उब गई राजा से और वो हर जगह क्रांति फैलाने लगी। उसी में एक हम कहेंगे कि गणतंत्र का सबसे बड़ा समर्थक, मतलब कि अगर बोले तो लोकतंत्र का समर्थक मेजनी का उदय हुआ। मेजनी जो कि इसका जन्म हुआ था जेनेवा में, बहुत जगह जेनेवा यहाँ पे लिखा है, जोनोवा, अलग अलग नाम लिखा रहता है। 1805 ईस्वी में इसका जन्म हुआ था। यह कार्बोनरी का सदस्य था। देखिए कार्बोनरी एक प्रकार का ना गुप्त संगठन है। अब इसमें होता क्या है, देखिए, तो राजा के खिलाफ, ठीक है, कुछ लोग गुप्त रूप से षड्यंत्र रचते हैं कि राजा, हम लोग सारे लोग एक हो जाएं, सारे लोग उसमें ज्वाइन होते हैं और आकर के बहुत, मतलब जब उसका जनसंख्या ज़्यादा हो जाएगा तो वो ज़्यादा जनसंख्या मिल करके और तब वो क्रांति करेंगे राजा के खिलाफ। तो एक गुप्त संगठन है जिससे राजा को कानों कान खबर नहीं चले कि राजा के खिलाफ षड्यंत्र हो रहा है। एक जगह लोग इकट्ठा होते थे जिसका नाम क्या है, कार्बोनरी नाम है, ठीक है। तो नेपोलियन सॉरी मेजनी भी उसका एक सदस्य था, ठीक है। उसका इच्छा क्या था कि इटली की मुक्ति के लिए एक होना। उसका एक ही ठो इच्छा था कि इटली जो है ना अलग अलग टुकड़ों में, मतलब अलग अलग भाग में टूटा हुआ था, ठीक है। तो उसको चाहता था कि वो एक हो जाए, और एक होना ही, अगर वो एक हो जाए तो समझिए कि इटली का एकीकरण ही इसका मेन लक्ष्य यही था कि इटली एक हो जाए और आज़ादी, अगर इटली के लोग आज़ाद रहेंगे तो एक ही स्तर पर जब इटली एक रहेगा। उसके दिमाग में बस यही बात चल रहा था। यहाँ पे देख सकते हैं हमारी सामाजिक व्यवस्था का सबसे खतरनाक दुश्मन मेटरनिख कहता था कि हम जिस समाज में रहते हैं, ये किस समाज में रहता था, ये एक निरंकुश राजा है और निरंकुश राजा का जो भी समाज है सारा का सारा निरंकुश काम था। तो निरंकुश के खिलाफ कौन हमेशा रहता था, मेजनी रहता था। तो ये बोलता था कि अगर हमारी सामाजिक व्यवस्था का कोई सबसे बड़ा दुश्मन है तो वो कौन है, मेजनी है। मेजनी हमारे समाज का सबसे बड़ा दुश्मन है। हम सब राजाओं का दुश्मन कौन है, मेजनी। यही हर जगह जाके सबको चढ़ा रहा है और चढ़ाने के बाद से वहाँ पे राष्ट्रवाद उत्पन्न कर रहा है और वहाँ पे लोग विद्रोह करना शुरू कर दे रहे हैं और राजा को मजबूरन वहाँ से भागना पड़ जा रहा है। तो यहाँ देखिए, वियना की संधि के बाद फ्रांस का फ्रांस का राजा, जब फ्रांस में वियना की संधि हुई तो, तो नेपोलियन हार गया था और नेपोलियन के हारने के बाद सब पुनर् राज्य का पुनर्स्थापना हुआ था। जो जो नेपोलियन जिस राज्य पर कब्जा किया था उसके पीछे जो भी राजा थे, उनका लड़का जो भी बच चुका था, ठीक है, वो राजा बना था। तो लुई सोलहवां को तो फ्रांस से भगाया गया था, ठीक है। तो अब यहाँ पे जब नेपोलियन बोनापार्ट की हार हो गई है तो लुई अठारहवां को, ठीक है, फ्रांस का राजा बनाया गया था। अब जब लुई अठारहवां फ्रांस का राजा मतलब राजा बना तो एक इसमें क्वालिटी थी, यह अपने दादा परदादा की तरह निरंकुश नहीं था और ये स्वेच्छाचारी नहीं था कि नहीं जो करेंगे अपने लिए करेंगे, अपने से मतलब है, किसी से मतलब नहीं है, हम चाहे अगर हम जो बात बोल दे वो पत्थर के लकीर जनता वही करेगी, इसका मतलब सोच ऐसा नहीं था, ये कुछ अच्छा था लुई अठारहवां। लेकिन कहते हैं ना कि अच्छाई ज़्यादा देर तक नहीं टिकती है, यहाँ पे भी वही हुआ। मेहनत किया, काफ़ी प्रयास किया मतलब लुई अठारहवां कि हम सबको एक मतलब एकजुट बना के रखें, सबके बातों को रखें और मेल मिलाप करके चले ताकि हमारे रहते हुए हमारे राज्य में किसी प्रकार का भेद भेदभाव नहीं रहे। लेकिन देखते हैं कि आगे यहाँ होता है कि नहीं भेदभाव। यहाँ हुआ क्या कि जब किधर थे हम, लुई अठारहवां यहाँ पे फ्रांस के राजगद्दी पर बैठा, उदारवादी और फ्रांस के लोगों की समस्या समझा समझने वाला, और ये क्या था, प्रतिक्रियावादी और सुधारवादी के बीच सामंजस्य स्थापित। यहाँ थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा कि फ्रांस के लोगों की समस्या को समझने वाला था, ये सब अपने प्रजा के समस्या को सुनता था और कौन-कौन से प्रॉब्लम है उसको समझ करके तब डिसीजन लेता था, उचित डिसीजन और अच्छा डिसीजन लेता था। ये नहीं कि पादरी लोगों को या फिर सामंत लोगों को, इन लोगों को ज़्यादा विशेष अधिकार देते, ऐसा कुछ नहीं था। वो चाहता था कि सब लोग एकजुट रहे और सबको बराबर हम अधिकार दें, सबको खुश देखना चाहता था। लेकिन सबको एक साथ खुश रखना संभव नहीं है। अगर आप अपने, होता क्या है, आप अपने लाइफ में ही देख सकते हैं, सबको आप खुश नहीं रख सकते हैं। अगर एक कोई कदम उठा रहे हैं तो दूसरा उस कदम से ना खुश हो ही जाता है, ठीक है। तो ये कोई बड़ी बात नहीं है, ये मतलब शुरू से ही चलते आ रहा है। बेचारा ये भी कोशिश किया है कि सब कोई एकजुट रहें। ये देखिए यहाँ पे बोला है कि प्रतिक्रियावादी जो भी लोग हैं, ठीक है, और जो भी सुधारवादी जो सुधार चाहते थे, इन दोनों के बीच सामंजस्य स्थापित किया। एकजुट होने वाला थोड़ा सा मतलब उन लोगों में कुछ ऐसी बातें रखी, कुछ ऐसा काम किया, ठीक है, कि ये लोग एकजुट होकर के रहें, ठीक है। और 2 जून 1814 ईस्वी को संवैधानिक घोषणा पत्र, और इन्होंने एक संवैधानिक घोषणा पत्र दिया। संविधान मतलब समझते हैं नियम कानून, 2 जून 1814 याद रखिएगा, जिसमें लिखा था कि, कि मतलब कि किसको कौन सा अधिकार दिया जाए। इन्होंने मतलब कौन, लुई अठारहवां, ये काफ़ी अच्छा राजा था, याद रखिएगा, ठीक है। लेकिन अच्छाई ज़्यादा दिन तक टिकी नहीं और बेचारा 1824 ईस्वी में इसकी मृत्यु हो गई। और जब 1824 ईस्वी में इसकी मृत्यु हो गई तो फिर वही वाला राज्य शुरू हो गया। अच्छाई के जाने के बाद से फिर बुराई का दबदबा शुरू हो गया। थोड़ा सा अच्छाई नीचे आया और फिर बुराई का दबदबा फिर उतना ही बढ़ गया। फिर फ्रांस का एक ऐसा राजा बना जो बहुत ही निरंकुश था, उसकी जो सोच थी वो मेटरनिख से बहुत मिलता था, समझिए तो इसका डीएनए मिलता था। डीएनए का फुल फॉर्म आप लोग जानते ही हैं, और हम लोग अगर जोक के रूप में अगर देखें तो मूवी में भी देखें हैं, एंटरटेनमेंट मूवी में, कि डैडीज़ नाजायज़ औलाद, ये आप जानते ही हैं।
ठीक है। तो इन दोनों का मतलब कि चार्ल्स दसम और मेटरनिख का सोच मिलता था, दोनों का दोनों निरंकुश, और ये दोनों चाहता था कि कहीं भी राष्ट्रवाद उत्पन्न नहीं है, मतलब नहीं हो। मतलब मेटरनिख का सोच था, ठीक है, कि शासन करो लेकिन कोई परिवर्तन नहीं होने दो, तुम जितना मन करे अपना राजा हो तो राजा की तरह रहो, लेकिन परिवर्तन करोगे और इससे जनता का भलाई होगा तो दिक्कत वाली बात हो जाएगी, फिर जनता और उसका मन बढ़ जाएगा और वो चाहे कि राजा को ऐसे रहना चाहिए, तो ये थोड़ा सा गलत, मतलब ये सोचता था कि ऐसा नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पे लुई अठारहवां की मृत्यु 1824 ईस्वी में हुई और उसके बाद से फिर से वही निरंकुश राजतंत्र स्थापित हुआ और चार्ल्स दसम फ्रांस का राजा बना, ठीक है, जिसका सोच मेटरनिख से मिलता था, एकदम समझिए डीएनए मिलता था, ठीक है। और यहाँ पे अब जानेंगे, ठीक है, बहुत एग्जाम में क्वेश्चन पूछ देता है जुलाई जुलाई 1830 की क्रांति, तो ये जुलाई 1830 की क्रांति ये उसी समय की घटना है जब किसकी मृत्यु हुई, 1824 ईस्वी में यहाँ लुई अठारहवां की मृत्यु हुई और उसके बाद जस्ट राजा बना चार्ल्स दसम, ठीक है। और ये 1830 तक लगभग जाते जाते इतना क्रांति का माहौल बना दिया, इतना अत्याचारी था कि लोगों से बर्दाश्त नहीं हो, इसको झेलते झेलते लगभग दो चार साल लग गया इसके, मतलब इसकी स्थिति को देखा जा रहा था कि ये राजा किस टाइप का है, और वो करते करते चार साल बीत गया और 1830 में मतलब पूरा का पूरा प्रजा एंट्री मारा और उस समय ये और निरंकुश हो चुका था। तो देखिए ये कौन कौन सा घटिया काम किया है जिसकी वजह से इसको भी पीट करके भगाया जाता था। एक बात थोड़ा सा नोट कर लीजिएगा, देखिए जो भी निरंकुश राजा थे वो उन लोगों को जब जब भगाया गया था तब तब वो लोग हमेशा इंग्लैंड ही भागा है, ठीक है। जब भी क्रांति लोगों के द्वारा क्रांति किया जाता था और उसको गद्दी छोड़ना पड़ता, भाग करके इंग्लैंड चला जाता था। मेटरनिख भी, ठीक है, ये इसका जो शासनकाल है 1815 से 1848, लेकिन आखिरकार ये चाहता था कि मेरे शासनकाल में कोई चेंजिंग नहीं होना चाहिए। मेटरनिख तो यही चाहे हमेशा राजतंत्र को ही बढ़ावा देना चाहिए, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। लोगों ने क्रांति तो अठारह सौ तीस में शुरू कर दिया, पंद्रह में पंद्रह साल के बाद ही शुरू कर दिया। क्रांति होते होते यहाँ देखें कि मेजनी भी एक क्रांतिकारी के रूप में मतलब उसका उदय भी हुआ, ठीक है, और ये क्रांति भी किया, ठीक है। और क्रांति आपको जैसे कि बताया कि 1805 में इसका जन्म हुआ, ये लिगुरिया प्रांत में ये जो क्रांति हुई थी, याद रखिएगा लिगुरिया प्रांत, उसमें इसको देश से निष्कासित कर दिया गया मेजनी को। और जब ये देश से निष्कासित कर दिया गया, ठीक है, तो ये चला गया और फिर जब आया तो एक ये भी संगठन बनाया, ठीक है। और ये भी संगठन कैसा था, यंग इटली नाम का एक संगठन बनाया था। थोड़ा सा इधर टॉपिक छूट गया था, ठीक है। यंग इटली नाम का संगठन बनाया 1830 में जब क्रांति शुरू हुई थी लिगुरिया प्रांत वाली, ठीक है, तो एक साल के बाद से यंग इटली का निर्माण किया, स्थापना किया। और उसके फिर मतलब 1834 में, याद रखिएगा 1831 में यंग इटली का स्थापना और 1834 में यंग यूरोप, ये दोनों का स्थापना किया। इसमें कौन कौन से लोग थे, तो बात हुई जिस तरह कार्बोनरी जो था, याद है कि ये जो कार्बोनरी था उसी तरह ये भी एक प्रकार का संगठन, ये भी गुप्त संगठन है, राजा जानेगा तो इस संगठन को भंग कर देगा। इसमें भी मजदूर वर्ग के लोग, श्रमिक वर्ग के लोग, ठीक है, जो भी मजदूर थे काम करने वही लोग थे। और ये जो संगठन बनाया था, ठीक है, मेजनी, ये मेजनी द्वारा संगठन बनाया गया था, ठीक है, और इसमें बहुत ही जल्दी साठ हज़ार लोग हो गए, ठीक है, और ये क्रांति के लायक हो गया। ये चाहता था कि हम जो जिस संगठन का निर्माण किए हैं, जिस गुप्त संगठन का, वहाँ जल्दी से जल्दी लोग हो जाएं, ताकि ज़्यादा लोग होगा तो राजा के खिलाफ लड़ने में आसानी रहेगी, ठीक है, और जब लड़ेंगे तो वहाँ से राजतंत्र खत्म हो जाएगा और फिर से प्रजातंत्र या फिर लोकतंत्र फिर स्थापित हो जाएगा। तो इसने दो मतलब क्या बोलते हैं कि दो गुप्त संगठन का स्थापना किया, ठीक है, यही एक बीच में छूट गया था। अब आते हैं फिर यहाँ नीचे टॉपिक में कि जुलाई 1830 की क्रांति के बारे में जानते हैं कि आखिरी जुलाई 1830 की क्रांति है क्या। जब लुई अठारहवां की मृत्यु हो गई तो वहाँ पे चार्ल्स दसम नया राजा बना, और जब नया राजा बना वो काफ़ी निरंकुश, प्रतिक्रियावादी, राष्ट्रीयता तथा जन जनतंत्रवादी भावनाओं को दबाने वाला। ये हमेशा जनतंत्र, लोगों में जो भावना चलता था आज़ाद होने वाला का मतलब आज़ाद होने वाला, उस भावना को ये दबाना चाहता था, ठीक है। ये इस मिजाज का था, किस मिजाज का, मेटरनिख के मिजाज का था, ठीक है। रूढ़िवादी को बढ़ावा, और ये फिर वही बात, रूढ़िवादी लोग जो चाहते थे, जैसे रूढ़िवादी लोगों में आपके आ जाएंगे पादरी लोग भी समझिए तो रूढ़िवादी ही थे, कुलीन वर्ग के लोग भी रूढ़िवादी ही थे, ठीक है। तो उसको बढ़ावा देता था, पूंजीपतियों को ये बड़ी बढ़ावा देता था कि हमेशा गरीब दबे रहे, गरीब आवाज़ नहीं उठाए, राजा महाराजाओं का हर जगह राज रहे, ठीक है, राजा को जैसे मन करे वैसे करे। ये भी राजा वैसे ही था, ठीक है। और जैसे इसकी सोच, इन्होंने वैसे ही प्रधानमंत्री भी खोजा, वो इससे भी बड़ा निरंकुश था। नहीं कहा जाता कि ये उन्नीस है तो वो बीस है, इससे भी मतलब क्या बोलते हैं, अगर हम अपने भाषा में मतलब गाली देने के लायक ये है, ठीक है। ये अपने ही जैसा एक प्रधानमंत्री ढूंढा, और वो चाहता, वो तो और ही निरंकुश था, वो तो चाहता ही नहीं था कि लोग सही से और खुशी से रहें और खुशी से अपना जीवन व्यतीत करें। देखिए आगे देखते हैं, ठीक है, यहाँ पे पोलिग्नेक को प्रधानमंत्री नियुक्त, ये राजा के द्वारा यानी कि चार्ल्स दसम के द्वारा पोलिग्नेक पोलिग्नेक को प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया, ठीक है। निरंकुश था और क्या था, विशेष अधिकार को समाप्त करने का प्रयास, और इन्होंने भी, ये भी महाराज जो थे, विशेष अधिकार को समाप्त करने का प्रयास किए कि जो भी लोगों के पास विशेष अधिकार था, किसने बनाया था, लुई अठारहवां ने बनाया था, ठीक है। उस अधिकार को हम क्या कर दें, समाप्त कर दें, ठीक है, और फिर से वही निरंकुश राजतंत्र कायम कर दें, क्योंकि हमारे राजा कैसे हैं, निरंकुश है, तो उनको उसी टाइप का राजतंत्र अच्छा लगेगा। तो ये प्रधानमंत्री थे तो थोड़ा सा इनका कर्तव्य बनता है इनका हेल्प करना, ठीक है, लोगों को तबाह करके ये हेल्प करना चाहते थे। शायद नीचे का लाइन दिखाई नहीं दे रहा होगा, हम पढ़ दे रहे हैं, ठीक है।
क्रांति के विरुद्ध षड्यंत्र, और जहाँ जहाँ क्रांति होता था और वहाँ वहाँ ही प्रधानमंत्री जी, किनके प्रधानमंत्री जी, यहाँ पे चार्ल्स दसम के प्रधानमंत्री जी, ये षड्यंत्र हमेशा रचते रहते थे किस तरह क्रांति को दबाया जाए, नहीं दब जा रहा है तो नहीं दब रहा है तो उसको उखाड़ के फेंक दे, ठीक है। ये हमेशा इनके दिमाग में यही चलता है, लोगों को कैसे सताएं, ठीक है। इनको सताने का एक्सपीरियंस लग रहा है बहुत ज़्यादा है, ठीक है। और इनका भी सोच लगभग इन्हीं से मिला था, तो तीन गो निरंकुश यहीं पे हो गए, ठीक है, मेटरनिख, चार्ल्स दसम और चार्ल्स दसम के प्रधानमंत्री जिनका नाम क्या था, पोलिग्नेक, ठीक है। अब आते हैं, देखिए इन्हीं लोगों के वजह से मतलब आउट ऑफ कंट्रोल हो गए सारे लोग, मतलब कंट्रोल से बाहर हो गया, और उन लोगों से वो मतलब क्या बोलते हैं, दबा रहे थे जो, तो वो बर्दाश्त नहीं हुआ कि बताइए हम प्रजा जो है, राजा को हमारी हेल्प करना चाहिए, तो राजा हम लोगों पर अत्याचार करा और प्रधानमंत्री भी ऐसे व्यक्ति को नियुक्त किया जो उससे भी बड़ा निरंकुश है। और देखिए हद तो तब हो गई, ठीक है, जब ये प्रधानमंत्री चार गो अध्यादेश ऐसा ऐसा नियम जारी कर दिया, ठीक है, कि उस नियम को देख करके और लोग सुन करके डर गए कि अगर ये नियम लगेगा, ठीक है, तो और भी हम दबते चले जाएंगे, दबे कुचले और भी हम लोग लोग होते चले जाएंगे और इसके वजह से हमें और परेशानियां बढ़ गई। तो ये लोग बर्दाश्त नहीं करना चाहते थे कि ये नियम अध्यादेश जारी हो गया तो हमको और परेशानी हो गई। ये तो जारी कर दिया था लेकिन लोगों ने इसे टिकने नहीं दिया। अब पूरा का पूरा बात बिगड़ने वाला बन चुका था, ठीक है। अब यहाँ पे राजा को भागना ही था क्योंकि लोगों के अंदर पूरा गुस्सा भर चुका था। देखिए 25 जुलाई 1830 को चार अध्यादेश जारी प्रधानमंत्री के द्वारा। प्रधानमंत्री यही नाम क्या था, पोलिग्नेक, लग रहा है पोलियो का मारा हुआ है ऐसा नाम है, ठीक है। तो ये ऐसा नाम है जैसा शरीर का जैसे नाम रहता है वैसे काम भी होता है, ठीक है। तो ये चार अध्यादेश जारी कर दिया, कब, याद रखिएगा 25 जुलाई 1830। याद रखिएगा जुलाई की क्रांति शुरू हो चुका है, ठीक है। 25 जुलाई 1830 को चार गो अध्यादेश जारी कर दिया और उसी अध्यादेश के जरिए लोगों के अंदर मतलब पेरिस की जनता में पूरा का पूरा गुस्सा फूट गया कि ऐसे अब नहीं होना चाहिए, अगर ऐसे हुआ तो थूर थार के एकदम भगा देंगे इसको, ठीक है, एकदम ही बर्दाश्त करने वाला बात होना नहीं। राजा का मतलब क्या हो, जो मन करे वो करेंगे, प्रजा का बात मानना, प्रजा को खुश रखना राजा का धर्म है और एक क्षत्रिय धर्म है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे भी अब वही बात, राज राज में विद्रोह शुरू हो गया। अब फ्रांस में है तो भाई फ्रांस में देखिए होता क्या है कि अगर आप भारत के निवासी हैं और भारत के जनता भारत के प्रधानमंत्री के खिलाफ अगर लड़ाई शुरू कर दे तो उसको कहते हैं गृह युद्ध, माने घरे में लड़ाई शुरू किया। अगर घर में होता है युद्ध तो उसको कहते हैं गृह युद्ध, लेकिन प्रधानमंत्री के लिए पूरा का पूरा देश एक गृह के समान है, घर के समान है, ठीक है। तो वहाँ पे भी गृह युद्ध शुरू हो गया। देखिए यहाँ पे कारण था कि अध्यादेशों के विरोध में पेरिस में क्रांति की लहर शुरू हो गई, यानी कि अब ये अध्यादेश चार को जो नियम लगा उसके विरुद्ध में लोगों ने क्रांति करना शुरू कर दिया। बात नहीं मानेंगे, राजा बहुत ही निरंकुश है, घटिया है, मतलब इत्यादि एटीसी लगा लेना, जितना भी हो जाए गाली वाली जितना होना दे देना, ठीक है। यहाँ देखिए 28 जुलाई 1830 गृह युद्ध शुरू, और 25 के बाद 28 जुलाई को देखो लोग क्या किए, 26 27 ये सब एकदम सड़क पे आ गए और पूरा का पूरा क्रांति करने लगे राजा के खिलाफ, और फिर पूरा का पूरा गृह युद्ध समझिए तो वहाँ शुरू हो गया 28 जुलाई 1830 में। और लास्ट में राजा को अब मतलब वो कितना भी दबाना चाहते क्रांति दबने वाला है नहीं, था नहीं। क्यों? क्योंकि पूरा का पूरा पेरिस के लोग, यानी कि फ्रांस की जो राजधानी है पेरिस, पेरिस के लोग पूरा का पूरा भड़क चुके थे। जैसे क्रांति कब दब जाता है, जब आधा आधा लोग मिल करके गुट बना के क्रांति करेंगे तो बट जाएंगे ना, तो लोग कम हो जाएंगे, तो क्रांति दब जाएगा। लेकिन यहाँ पे सबको ये बात लगा कि ये अध्यादेश एकदम गलत है और ये नहीं होना चाहिए, सारे लोग एकजुट होकर के, ठीक है, और एकदम राजा के खिलाफ एकदम चढ़ बढ़ के भाग लेके इसको किसी तरह पीट करके यहाँ से भगाना है, नहीं भागेगा तो जान से जाएगा। और बताए थे कि जितने भी निरंकुश हैं भागते हैं तो कहाँ भागते हैं, इंग्लैंड भागते हैं, ध्यान रखिएगा, क्योंकि इंग्लैंड खुद तो निरंकुश था ना हमेशा। आप देखें कि हम लोगों पर अधिकार कौन किया आया था, व्यापार करने, शरण दे दिए, पूरा का पूरा पैर पसार लिया, ठीक है। तो है थोड़ा सा गरीब मिजाज का वो लोग थोड़ा सा है, फितरती वैसे ही हैं, ठीक है। और 31 जुलाई 1830 को चार्ल्स दसम वहाँ से पलायन हो गया, भाग गया, बोला कि अब यहाँ दाल गलने वाला है नहीं, फ्रांस से निकलो नहीं तो फ्रांस के मिट्टी में ये लोग दफन कर देगा, ठीक है। तो ये भाग करके कहाँ चला गया, ये इंग्लैंड चला गया, ठीक है। और इंग्लैंड जब चला गया तो फिर से एक बार फ्रांस बेचारा बेसहारा हो गया, वहाँ का कोई राजा नहीं था। शुरू से ही देखते आ रहे हैं कि फ्रांस में हमेशा लड़ाई होते आ रहा है, ठीक है। और एक चीज़ था, फ्रांस में जब जब लड़ाई हो रहा था ना, तब तब पूरा का पूरा यूरोप में खलबली मच जाती थी। मान लीजिए कि पूरा एक यूरोप देश है, ठीक है, बहुत सारे महादेश हैं और बहुत सारे इसमें देश हैं, ठीक है। अब बार बार लड़ाई सबसे ज़्यादा फ्रांस में हुआ है, समझ लीजिए। तो जब जब फ्रांस में लड़ाई होता था और यहाँ पे लोगों में जुनून पैदा होता था कि राजा को मारना है, ठीक है, एकदम जब राष्ट्रवाद उत्पन्न होता था, तो ये जो साइडवा में जितने भी देश थे ना, इसको देखा देखी यहाँ के भी लोग विद्रोह कर देते थे। इससे न ये जो मेटरनिख था ना, इसको बड़ा प्रॉब्लम होता था कि यार बार बार इसको प्रॉब्लम हो रहा है, मतलब इसको चोट लग रहा है, अब बाकी सबको क्यों दुख रहा है भाई, ठीक है। ये लोग यहाँ के भी जनता करे कि ना हम मतलब कि यहाँ से आज़ाद होंगे, ठीक है। तो यही एक बात भी बोला है इसमें, इस सेंटेंस को याद रखिएगा। ये बोला है कि भाई जब जब फ्रांस छींक रहा है ना, माने तो लग रहा है कि इनको सर्दी खांसी बुखार हो गया और सब बाकी देशों को सर्दी खांसी बुखार हो जाता है, इस टाइप का ही बात बोला है कि इसको प्रॉब्लम हो रहा है थोड़ा सा, तो इन सबको भी प्रॉब्लम होना शुरू हो जा रहा है। तो यही बात मेटरनिख बोला है कि यार बड़ी अजीब बात है यार, थोड़ा सा ही इन लोग को दिक्कत हो रहा है, थोड़ा सा यहाँ के लोग चालाक भी थे, ठीक है, तो थोड़ा सा ये क्रांति करना शुरू कर रहे हैं। तब तक हो क्या रहा है यहाँ पे कि सब देशों को प्रॉब्लम शुरू, यहाँ के भी लोग कह रहे हैं कि हमको भी राजतंत्र से मुक्त होना है, यहाँ के भी लोग कर रहे हैं, हमको भी होना है, सब जगह के लोग एकदम राजा के विरोध खड़ा हो जा रहे हैं। तो यही एक बात बोला है, ठीक है। अब यहाँ आते हैं कि जब यहाँ से 31 जुलाई 1830 को चार्ल्स दसम वहाँ से भाग गया, तो फिर से बेचारा थोड़ा समझिए तो अनाथ हो गया कौन, फ्रांस। और फिर फ्रांस को चलाने के लिए कोई तो राजा चाहिए, तो यहाँ पे थोड़ा सा अच्छे अच्छा वंश के राजा हैं, बुर्बो वंश यहाँ से ख़त्म, बुर्बो वंश का राजतंत्र यहाँ ख़त्म हो गया और वहाँ पे आर्लियंस वंश को राजगद्दी सौंप दी गई, ठीक है। स्वभाव का वो राजा था कैसा, तो वो थोड़ा सा थोड़ा सा क्या अच्छा ही था, उदारवादी पत्रकारों तथा पेरिस की जनताओं का क्या था, समर्थक था, ठीक है। पेरिस इधर से लिखिए, यहाँ पे ये थोड़ा सा स्वभाव से जितने भी उदारवादी प्रकृति के लोग थे, ठीक है, जो चाहते थे कि हम आज़ाद रहें, उनका समर्थक था। पत्रकार को छूट दे दिया आपको, देखिए पत्रकार के हाथों में सब कुछ होता है, वो चाहेंगे तो सच्चाई को सामने ला सकते हैं और चाहेंगे तो सच्चाई को दबा सकते हैं, उनके हाथों में। और आजकल के पत्रकार को आप अच्छा से जानते हैं, उनके बारे में कहना ही बेकार है, ठीक है, क्योंकि अगर जो न्यूज़ देख रहा है समझिए तो भ्रम में जी रहा है, ठीक है। खुद आंखों से देखेगा तब समझ में आएगा कि जनता क्या कर रही है। अब जनता का बात सही से कुछ न्यूज़ वाले लग रहा है कि बिक चुके हैं, ऐसा कभी-कभी लगता है, वो तो खैर आप लोग जानते हैं, इस पर हम लोग बात नहीं करें, ठीक है। और पेरिस की जनता का समर्थक, और वहाँ पे जो लोगों में खलबली मची कि राजा को भगाओ, ठीक है, और हम यहाँ पे अपने हिसाब से रहेंगे, किसी प्रकार का, ठीक है, हम पर दबाव नहीं रहेगा, तो ये उसका समर्थक थे कौन, अर्लीयंस वंश के जो राजा थे, ठीक है। और उन्होंने सबका बात माना और समर्थन किया और फिर से अच्छा से सुचारू रूप से फ्रांस के राजा रहने लगे और रहने के बाद से उन्होंने अच्छा से अपना राजतंत्र चलाया। तो उम्मीद करते हैं कि ये पूरा का पूरा समझ में आया होगा टॉपिक, ठीक है। तो यहाँ याद रखिएगा, ठीक है, कि मेटरनिख, चार्ल्स दसम, ठीक है, और वहाँ पे इसके प्रधानमंत्री पोलिग्निक, ये तीनों के तीनों जो थे ये काफ़ी ही निरंकुश थे, ठीक है। और इन तीनों निरंकुश को हटाया गया है। ऑस्ट्रिया में भी क्रांति हुई है और ये बेचारे दूसरे की क्रांति को जहाँ जहाँ प्रॉब्लम हो रहा था रोक रहे थे। जब ऑस्ट्रिया में खुदे लास्ट में 1848 में क्रांति हुआ तो अपने यहाँ की ही क्रांति नहीं रोक पाए, इतने महान हैं ये, ठीक है। हर आदमी के मैटर में पढ़ना मेटरनिख का फितरत था, उसका काम था, ठीक है। उसके मतलब लग रहा है कि जन्मजात ही उसको मिला है कि मैटर में पढ़ना है। लेकिन जब अपने यहाँ क्रांति हुआ ना तो इनको भी छोड़ के कहाँ भागना पड़ा, इंग्लैंड, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो काफ़ी अच्छा से समझ में आएगा। अब इसके बाद एक नए टॉपिक के साथ इसी लेसन यूरोप में राष्ट्रवाद का उदय उसको लेकर के आएंगे और वो टॉपिक रहेगा यूनान का स्वतंत्रता जो संग्राम हुआ था उसके बारे में। तब तक के लिए जय हिंद।